प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी उत्रा खंड में चुनाव का विगुल बजा रहे हैं लेकिन अखाड़ा में हमारा फोकस दिल्ली पर होगा इस वक्ती बड़ी खबर दिल्ली सही आ रही है जहां सियासी हलचल तेज हो गई है अर्विंद केजरिवाल के घर पर आमात्मी पार्टी के विधायक और मंत्री पहुँच रहे हैं ये सभी विधायक अर्विंद केजरिवाल की पत्मी सुनीता केजरिवाल से मिलने के लिए पहुँचे हैं केजरिवाल 15 अपरेल तक जेल में है ऐसे में विदायकों का सुनीता केजरिवाल से मिलना सियासी अटकलों को हवा दे रहा है ये मीटिंग क्यों हो रही है क्योंकि जब इंडी गटबंदन के त्वारा शक्ती प्रदर्शन की कोशिश हुई थी या विरोध प्रदर्शन ईडी और अर्विंद केजरिवाल के एरेस्ट पर हुई थी तब भी उसकी अगवाई सुनीता केजरिवाल नहीं की थी क्या अटकले इस बात की तेज हो रही है क्या सुनीता केजरिवाल दिल्ली का अगली मुख्यमंत्री के रूप में सामने निकल कर आएंगी बड़ा प्रशन उड़ रहा है क्यों ऐसा एडी ने कहा कल कोट में कि अर्विंद केजरिवाल ने सौरभ भरद्वाज और आतिशी का नाम लिया है और कहा है कि विजे नायर उनको रिपोर्ट करता था जावेद मसूरी इस वक्त अर्विंद केजरिवाल के घर के बाहर से लाइव इस वक्त जुड़ रहे है सबसे बड़ा प्रशन यह है कि ये विधायक वहाँ सपोर्ट प्रदर्शन के लिए आए है ये कहने के लिए आए है कि जब तक केजरिवाल जेल में है तब तक सुनीता केजरिवाल जी दिल्ली सरकार को चलाएंगी मुख्यमंतरी अर्विंद केजिवाल के आवास के बाहर की सीधे तस्वीर आपको दिखाएं यहाँ पर वो लोग खड़े हैं जिनके हाथ में अभी पर्चे है और जो टैली कर रहे हैं कि कौन विधायक यहाँ पर पहुँच चुका है कालालज देकर बीजयपी जॉइन करने की बात कही गई आ जो आप अटकलों की बात कारें कियासबाजी की बात करें वो तो कयासबाजी है है जिसमें दिल्ली सरकार के सभी मंत्री है वो पहुंच चुके हैं विधायक पहुंच रहे हैं अभी जो सिवील लाइन और उसके आसपास ट्राफिक बहुत जादा है हम भी यहां पर पहुंचे हैं तो और पहुंचने में थोड़ा सा वक्त बाकी विधायकों को भी लग रहा फिलाल जो काफी संख्या में विधायक अंदर मौझूद है क्या निकल कर आएगा अधिकारिक तौर पर ये तो इंतिजार करना होगा लेकिन जरूर इस सियासी घंटना करम दिल्ली में बहुत तेजी से निकल कर सामनी आ रहा है जी बहुत सारी अटकले हैं बहुत सारे प्रशन उठ रहे हैं क्या सुनीता केजरिवाल आग को दिल्ली का अगला मुख्यमंत्री चुना जाएगा क्या ये लालू का बिहार मॉडल है जहार राबडी देवी उनके पक्ष में आई थी उनकी जगा आई थी तो क्या वही उसकर अरविंद केजरिवाल ने आतिशी और सौरभ भरदवाज का नाम लिया ताकि सुनीता केजरिवाल का रास्ता साफ हो अब वही जेल में जाकरके उनसे मुलाकात कर रही हैं और उनके पीए विभाव जा रहे हैं तो सुनीता केजरिवाल के सामने मिलकर विधायक अपनी प्रिति बद्दता जताएंगे और दूसरी बड़ी बात ये पार्टी ने तैय कर लिया है कि इस मामले में इस्तीफा मुख्यमंतरी बनाना या किसी और को मुख्यमंतरी बनाना इसका सवाल ही नहीं उठता और दूसरी बात आनन जो अरविंद केजरिवाल ने कल जो बयान दिया था जिसमें आतिशी और सोरब भारदुआज का नाम लिया है उस मामले में आम आदमी पार्टी का ये कहना है कि विजे नायर जो इस मामले में एडी ने ग्रफतार किया था और इस समय दिल्ली के तिहार जेल में बंध है विजे नायर ने जब डेड़ साल पहले अपना बयान दिया था तो उसने भी अपने बयान में यही बात कही दी कि वो आतिशी और सोरब को रिपोर्ट करता था और अर अर्विन केज्रिवाल और आम आदमी पार्टी को पूरी को यह लग रहा है कि अगर क्योंकि आम आदमी पार्टी की फर्स्ट लाइन और लीडर्शिप इस समय जेल में है सेकंड लाइन ओफ लीडर्शिप कर खत्रा है विजे नायर के भी अगर हम बयान की बात करें अगर इसने भी नाम लिया था डेट साल पहले तो पूसास तो कर ही सकती है एडी और इस समय चुनाव सामने अगर सेकंड लाइन ओफ लीडर्शिप पर खत्रा आया तो बहुत बड़ी दिक्कत आम आदमी पार्टी के लिए हो जाएगी प्रशार में दिक्कत होगी फैसले लेने म बढ़ा रही है यह भी एक बहुत बड़ी प्रबल संभावना है क्योंकि दिल्ली के उप्राज्यपाल कह चुके हैं कि जेल से सरकार नहीं चलने देंगे हाई कोट यह कह चुका है कि हाला कि समयधानिक तोर पर कोई रोक नहीं है लेकिन क्योंकि यह नियाई खसक्षेप का म केजरिवाल अगर मनीश सिसोडिया और सत्यांतर जैन से इस्तीफा मांग सकते हैं और उनसे कह सकते हैं कि जब तक आप जेल में है तब तक आप इस्तीफा दे दीजिये और आपके मंतरी पत को किसी और को दे दिया जाएगा तो बतौर मुख्य मंतरी क्या अर्विन केजरिवाल तिहार जेल में है और आमादी पार्टी दावा कर रही है कि केजरिवाल जेल से सरकार चलाएंगे लेकिन जेल मैनुवल के मुताबिक केजरिवाल का जेल से सरकार चलाना बहुत मुश्किल है और कहीं न कहीं LG थाप ने भी इस वार संकेत कर दिये हैं दे दिये ह कि जेल से सरकार नहीं चलच पाएगी इडी की कस्टडी से अर्विन केज्रिवाल ने कई आदेश दिये दिल्ली सरकार की तरफ से दावा किया गया की केज्रिवाल ने इडी की कस्टडी में रहते हुए आदेश के कई लेटर साइन भी किये हालाकी बात में ED की तरफ से इस तरह के किसी भी आदेश और लेटर पर साइन की बात से इंकार कर दिया अब केजरिवाल न्याई की रासत में तिहार जेल पहुंच गए हैं लेकिन आमादमी पाटी की जेल से सरकार चलाने की जित पूरी होना बेहत मुश्किल लग रहा है दरसल दिली से सब्मण्दित फाईल सीम के जरिये ही जाती है जेल से ये मुमκन नहीं मंत्री मंडल की सभी फैसलों की जानकारी उप्राजिपाल को CM के जरीये ही भेजी जाती है ऐसी सरकारी फाईल जो CM की देखने के बाद ही आके बढ़ती है जेल से ये मुम्किन नहीं जेल में CM केवल न्याएक जरुत के कागसों पर हस्ताक्षर कर सकते है सरकारी फाई के साथ ये मुम्किन नहीं CM अपने मंत्री मंडल के सयोगियों से मुलाकात नहीं कर सकते क्योंकि उनकी मुलाकातियों के नाम में वो शामिल नहीं है ऐसे में सरकारी आदेश कैसे पारित कर सकते कैबिनेट के पैसली लेना, आधिकारिक दस्तवेज पर हस्ताक्षर करना, जेल से ये मुम्किन नहीं रोजमर्रा के प्रशासने कामकाज का संचालत, लगभग ना मुम्किन हालंकि दिल्ली हाई कोट जेल से सरकार चलाने पर रोग की याचिका को ये कहकर खारिज कर चुका है कि ये कारेपालिका का विश्य है, लिहाज़ा इस पर पैसला, उबराजिपाल, राश्टपती या फिर केनो सरकार को लेना है इसमें न्याइक दखल का कोई स्कोप नहीं है, केज्रिवाल देश की इतिहास में पहले ऐसे मुख्यमंत्री है, जिने पद पर रहते होए गिरफतार किया गया है और पहले गिरफतारी और उसके बाद न्याइक खिरासप में भेज़े जाने की बावजूद, अर्विन केज्रिवाल ने सियंपत्स सीफा नहीं दिया है दीपक बिष्ट, विकरांत और जावेद मंशूरी इस वक्त हमारे साथ लाइव हैं, क्या जेल से सरकार चल सकती है दीपक बिष्ट सबसे बड़ी बात यही प्रशन उड़ता है कि तिहार जेल से गैंग तो चला रहे थे, लौरंज बिश्नोई जैसे गुंडे लेकिन अर्विन केजरिवाल जैसे व्यक्ति, जैसे नेता, जैसे दिल्ली के मुख्यमंतरी क्या जेल से बैटकर सरकार चला सकते हैं? दोरा पहुचा जाती है, और वो तिहार जेल के अंदर है, तो ऐसा कैसे संभा होगा, कोकि कई सारे सिगनेचर्स होते हैं, फाइलों में, वो अंदर तक कैसे पहुचेंगी, कोकि जेल मैनुवल इस चीज़ों की जाज़त नहीं देता, लेकिन अगर कहीं ना कहीं से ये सारी कि उसी दिन से लगातार जब गिरफ्तारी हुई थे, अर्विन केजरिवाल की तभी से लगातार आमादी पार्टी हमलावर सी, और ये कह रहे थी कि ओ दिल्ली की जो तिहार जेल है, वहां से सरकार चलाए जाएगी, क्या यहां पर जुबानी, यहां पर सरकार थोड़ी चल मनीश सिसोडिया क्यों अपना कारेभार नहीं संबाल सकते थे, तियार जेल से, उनके उनसे क्यों का गया इस्तीफा दे दो, दूसरी बात जब पुछली बार जब इससे पहले अर्विन केजरिवाल दूसरे नेताओं पर आरोब लगाते थे, तो आरोब पर ही वह पर आम आदमी पार्टी और मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल को इन सवालों का सामना करना पड़ेगा, अर्विन केजरिवाल कोई समाने राजनितिक पार्टी के नेता नहीं है, वो आंदोलन से निकलीवी पार्टी के नेता है, और आंदोलन भी ऐसा जो जनता के बीच जनता के बीच में जनता के समर्सन से उन्होंना अंदोलन खड़ा गया और उस समय सबसे अलग होने का दावा किया गया था लेकिन अब परिस्थितिया ऐसी बन गई है जो हम देख रहे हैं कि मुख्यमिंत्री जेल में है और उनकी पार्टी ये कह रही है कि हम जेल से ही सरकार चलाएंगे नैतिक सवाल जरूर उठते हैं और नैतिकता के सवालों के जवाब कोई भी व्यक्तिकत तोर पर ही दे सकता या पार्टी दे सकती है लेकिन एक बात जो सबसे बड़ी महत्पून है कि आम आदमी पार्टी को जो मुझे बाचीत करने से लग रहा है उनके बड़ जूठ है और अगर अर्विंद केजरिवाल ने सीफ़ा दिया तो बहुत बड़ी सिक्कत है पार्टी के इस तर पर आएगी इसी कारण पार्टी के सामने एक बहुत बड़ा संकत है आनन्द यह समझे कि सरकार बरखास हो सकती है वो जानते हैं कि यह संकत सामने उसके अर्विंद केजरिवाल ने पहले कहा है मैं किसी का मुझे किसी चीज का लोब नहीं है मैं तो कल ये कुर्सी छोड़ दूँगा अगर जनता चाहेगी मेरे खिलाफ अगर एक भी आरोप सिद्ध होता है तो फिर मैं कभी भी मैं पूरी तरह से राजनीती से सन्यास ले रहे हैं वहीं आपकी तरफ से यह है कि वो आपके नेशनल कन्वीनर है हमारे नेता है हम उनको अभी भी सपोर्ट करने है अर्विंद केजरिवाल 15 अपरेल तक न्याई घिरासत में है और जेल में उनकी पहली रात काफी बेचैनी भरी रही ऐसा सुमन सुनने को आ रहा है न लेकिन रात में परिशान दिखे जेल में केजरिवाल की पहली रात बेचैनी भरी रही वो परिशान से रहे सोमवा शाम जब वो त्यहार जेल पहुंचे तो उनके लिए पहले से ही बैरक तयार कर लिया गया था जेल नमबर दो के बैरक में केजरिवाल को रखा गया बैरक की लंबाई 14 फीट चोड़ाई 8 फीट केजरिवाल की बैरक में एक टीवी लगा है सीमेंट का उंचा चबूतरा बना हुआ है बैरक के बाहर चार सुरक्षा करमी हमेशा तयार रहेंगे बैरक में CCTV लगा हुआ है अरविंद केजरिवाल को डाइबिटीज की शकायत है ऐसे में उसी के मताबे के स्पेशल डाइट और खाने की सुविदा दी जाती रहेंगी 15 अप्रेल तक अरविंद केजरिवाल तेहार जेल में ही रहेंगे हाला कि पहली रात वो सही से सो नहीं सके रात में बेचैन रहे बीच बीच में नींद खुलती रही सुबह केजरिवाल ने चाय और बिस्किट का नाश्ता किया केजरिवाल जेल में अख़बार पढ़ सकते हैं किताब पढ़ सकते हैं और सुबह कुछ समय के लिए बैरक के बाहर रह सकते हैं लेकिन बाद में उन्हें बैरक में लोटना पढ़ सकता है केजरिवाल अपनी बै अर्विन केजरिवाल की पहली रात काफी बेचैनी वाली रही परेशान से रहे बहुत सारी परेशानी है अर्विन केजरिवाल को लेकिन कौन से जेल में है एक तरब मनिश्य सोडिया जेल नंबर एक में है जेल नंबर साथ में सतेंद्र जैन है अर्विन केजरिवाल कौन सी जेल में है और उनके उनको विजिट करने के राइट स्किन के पास है और क्या इस पे भी कोई एक समय सीमा है? जेल में है और कि आज सुबह नाच्टा जो है तिहार जिल का ही उनके पास घरता नहीं आया तो जिससे ये उम्मी जिताई जा रहे कि यह बिए तिहार पहुता है और कि तरह से वहाँ पर जो आपने बताया है कि जो दूसरे लोग है कोईकि एक नंबर से लेकर साथ नंबर तक आमादी पार्टे के जो वरिष्ट मंत्री यो रहे देपूर में उपमुक्स मंत्री है वो यहां पर बंद है लेकिन उनकी मुलाकात आपसवा होना बिल्कुल मुश्किल है क्योंकि यह सभी जेल अलग-अलग है एक नमबर दो नमबर पांच नमबर में संजय सिंग है एक पसम मुलाकात इन जेलों के जो जेल के अंदर जो लोग है आरूपी है चाहे ट्रायल प्रिजर है वो सब यहां पर एक सूरसे से नहीं मिल सकते है तो आज यहां देखना होगा अगर इतनी सारे लिमिटेशन्स है नियमावली है और जेल का एक तौर तरीका है तो यहां से सर कार की मंत्री आतिशी की मुश्किलें भी बढ़ती दिख रही हैं शराब घोटाले वाले केस में एडी को एहम दस्तावेज हाथ लगे हैं जिसके बाद आतिशी एडी के रेडार पर आ गई है एडी को आतिशी पर गोवा चुनाव के लिए रिश्वत लेने का एक सो चालिस करोड जंता वो पाई-पाई का हिसाब मांग रही है सबसे पहला सवाल जो अर्विंद केजरिवाल और जो भरष्टाचारी आपके नेता हैं उनसे पूछना चाहेंगे ये जो न्याले जाते हैं अर्विंद केजरिवाल और अब आप गिनिएगा अर्विंद केजरिवाल जी सबसे पहले दिल्ली उच्छ न्याले गए और उन्होंने कहा नौ समंज एडी के आए हैं उस पे रोग लगाई जाए और मेरी गिरिफतारी ना हो पहली चोट दिल्ली उच्छ न्याले ने कहा प्रतम द्रश्ट्या फाइलों का अवलोकन करने के बाद ये स्पष्ट है कि शराब घुटाले का अगर आरोपी कोई है तो वो आप हैं और उनको राहत नहीं मिली उसके बाद एडी कोड गए उन्होंने कहा एडी को मेरी हिरासत ना दी जाए एडी कोड ने कहा नहीं एडी जाज करेगी आपको मुश्किल सवालों का जवाब देना पड़ेगा उसके बाद वो पुने दिल्ली उचनैले गए कि ये जो आदेश हुआ है इस पे रोक लगाई जाए दिल्ली उचनैले ने रोक नहीं लगाई फिर वो एडी कोड गए एडी कोड ने उनकी हिरासत को आगे बढ़ा दिया और हमने देखा कि पुना पंदरा एप्रिल तक उनको जुडिशिल कस्टिडी में दे दिया गया ये हुई पाच चोटे इसके साथ मनीश से सोडिया मनीश से सोडिया 14 महीने से जेल में है इडी कोड ने बेल नहीं दी डेली हाई कोड ने बेल नहीं दी सुप्रीम कोड ने बेल नहीं दी रिव्यू पेटिशन फाइल किया बेल नहीं मिली चार और चोट लगी पाँच और चार नो नो बार नयाले से मूँ की खानी पड़ी संजे सिंग इडी कोड कोई रहात नहीं उसके बाद दिल्ली उच नयाले कोई रहात नहीं ग्यारा तो क्या आज ये सवाल नहीं पूछे जाएंगे ये जो सारी बहस है ये प्रेस वारताओं में ही होती है लेकिन नयाले के अंदर जो आपकी दलीले हैं ये खोकली है और देश सम्विधान से चलता है लोक्तंत्र में मर्यादा होती है नयाले फैसला करता है कि किसको बेल मिलेगी किसको नहीं इस पे आपका कोई प्रवक्ता कोई जवाब नहीं देता है दूसरी बड़ी बात क्या ये सत्य नहीं है कि मनीश सोडिया की गिरिफ्तारी हुई आपने उनसे स्तीफा लिया आपने सतिंदर जैन से भाजपा नहीं दबाव बनाया जनता की आवाज बन गए आपने स्तीफा लिया आज ये दोरे मापदंड क्यों है अरविंद केज रिवाल जी आप स्वैम आज आरोपी हैं जेल की सलाकों के पीछे हैं तो आप स्तीफा नहीं देंगे लेकिन मनीश सोडिया और सतिंदर जैन से आपने स्तीफा ले लिया और आई मस्ट डेफिनिटली से तब आपने बनाया देली डिजर्व बेटर सी एम थेत्वा नही हैं